राजस्थान में रीट परिशा में पद बढ़ाने को लेकर कई महां से रीट अभ्यारती धर्ना परदर्शन कर रहे हैं लेकिन परदेश के मुखे मंतरी आँख और कान बंद किये हुए हैं दोलपूर जीले में आज बदुहार को रीट अभ्यारतीयों ने इस्थानी गांधी पार्क पर एक जुट होकर सरकार की गलत नीतियों का विरोध किया और समस्त रीट अभ्यारती अशोक गहलोत का पुतला लेकर पूरे बाजार में घूमें और शहर के चावगवार पर अशोक गहलोत का पुतला फूंका उसके बाद राजा, खेड़ा और 76 के कांग्रसी विधायक रोहित बोहरा के निवास का घेराव कर उन्हें ग्यापन सोपा विधायक रोहित बोहरा ने मुख्यमंत्री गहलोत को पत्तर लिखकर 50,000 पदों पर रीट के पदों में प्रदी करने के लिए पत्तर लिखा रीट अब्यर्थियों ने बताया कि रीट परिक्षा में मुख्यमंत्री इतानाशाई करते हुए पदों में पड़ोत्री नहीं कर रहे हैं जबकि पूर्व सरकार में रीट पदों में पड़ोत्री की थी लेकिन तीन वर्ष बात रीट परिशा आयुजित होने पर विद्यारतियों को पदों के बढ़ाय जाने की मांग की जा रही है जिसमें रीट के पदों को 50,000 करने को लेकर धरना प्रदर्शन भी किये गए थे लेकिन सरकार तुवरा रीट के पड़ने के वज़ाए 20,000 पदों के लिए रीट परिशा की कोशना करती है आज पांच तारीक को रीट के ये डेड़ सो दो सो से जाला विद्यारतिया एक अच्छे दूए अगर हमारी बात नहीं सुनें तो खल 500 परसो एक अजार और उसके दो दिन बादियां 5,000 लड़के घटा होंगे सासन की अभ्यवस्ता होगी आम लोगों को समश्य होगी हम एक परसेंट नहीं चाहते हैं अगर हमारी माँए नहीं सुनी जाएंगी अगर हमारी माँए नहीं सुनी जाएंगी मैं यहां खड़े होकर अपने सारे भाईयों के साथ कहता हूँ क्टिर्ब लेकान